नमस्कार स्वागत है आपका प्रदेश तक में मैं हूँ आपके साथ रीना मध्य प्रदेश विधान सभाद चुनाओ में मतदान से पहले बीजेपी और कॉंग्रेस का एक दूसरे परवार पलटवार जारी है दोनों ही पार्टियां एक दूसरे पर आरोप लगाने का कोई मौका नहीं छोड़ रही है अब हाल ही में कमलनात ने मुखमंत्री शिवरास सिंग चोहान को घिरा है दर असल अपने गड़ छिदवारा पहुंचे पूर मुखमंत्री और पीसी सी चीफ कमलनात ने बीजेपी पर जम कर निसाना साधा है इस दौरान उन्होंने अपने 15 महीने के कारिकाल में किये गए कामों को गिनाया इसी कड़ी में पहले उन्होंने कहा कि हमने मध्यप्रदेश के 27 लाग किसानों के करज माफ किये है चिदवारा में पीसी सी चीफ कमलनात ने कहा पहली किस्त में चिदवारा के 75,000 किसानों का करजा माफ किया था जिससे किसानों को कुछ मजबूती बनी मध्यपेदेश में 27 लाग किसानों का करजा माफ हुआ उन्होंने कहा सिवराज सिंग कितना भी जूट बोले लेकिन 27 लाग किसान तो मेरे गवाँ है इतना ही नहीं कमलाथ आगे कहते हैं कि हमने 100 रुपे में 100 यूनिट बिजली दी आज आप बिजली का बिल देख लीजिए उन्होंने कहा मैंने कौन सा पाप किया जो एक हजार गौसाला बनाए कौन सी गलती की जो मैंने पिंसन बढ़ाई ये सवाब के सामने है अगर हमने 100 रुपे सव यूनिट बिजली दी आप जानते है आज बिजली का बिल देख लेजीगा सबसे लेटस्ट बिजली का बिल देखीगा तो कौन सा पाप मैंने किया कि एक हजार गौसाला बनाए कौन सी गलती की कि मैंने मैंने पेंशन बढ़ाई ये सब आप सब के सामने है हलाके कौन्ग्रेस लगातार जुनता के लिए चुनावी घोशनाए कर रही है हाल ही में प्रियंका गांधी ने अपने समभोधन में कहा कि हम मद्रप्रदेस में बहनों को 1500 की समभान दासी देने का काम करेंगे के साथ ही गेहु के लिए 2600 समर्थन मुल्य और धान के लिए 2500 रुपए समर्थन मुल्य किसानों को देंगे इनके अलावा कौन्ग्रेस ने ऐसी कई और घोशनाए की है फिलहाल इस खबर में बस इतना ही जल्द फिर में लेंगे कुछ और खबरों के साथ देश दुनिया और अपने आसपास की ताजा तरीन वीडियो को देखने के लिए प्रदेश तक को लाइक करें फॉलो करें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले साथ ही ऐसी ताजा अपडेट के लिए प्रदेश तक डॉट कॉम पर विजिट करें